नमस्कार दोस्तों, मैं KP Gupta my creativity channel में आज हम mindfulness को कैसे सीखें, इसका महत्व क्या है, इस पर चर्चा करेंगे। वर्तमान क्षण में रहना, इसी को अंग्रेजी में mindfulness कहते हैं और ये बहुत ही क्रांतिकारी विचार है। इसको अपनाने से एक बहुमूल्य चीज जो है वो है एकाग्रता। I think everybody want concentration, and one of the research says those who are having concentration more, they are more prone for success. जो एकाग्र लोग होते हैं वो लंबी दूरी के घोड़े होते हैं। और सफलता सफलता को छोड़िए भाई साहब, तनाव भी कम होता है, हमारी रचनात्मकता बढ़ती है और हम एक अपने कार्य क्षेत्र में उत्तरोत्तर प्रगति करते हैं। Mindfulness घर के में भी तनाव को कम करने का काम करती, शांति ज़्यादा स्थापित करती है, हमारा संवाद बेहतर होता है। Mindfulness को की डेफिनेशन क्या हो सकती है? जब भी आप गूगल पर ट्राई करेंगे तो बहुत स्पष्ट है, वर्तमान क्षण पर अपनी स्वचेतना को केंद्रित करना ही mindfulness है। मतलब वर्तमान जो क्षण गुजर रहा है उस पर ध्यान दें और अपनी चेतना को ले जाएं, तो ये mindfulness है। और विस्तार से कहें, यदि if you are aware of every thought, if you are aware of every emotion, if you are aware of body sensation, if you are aware of your surrounding, you are more mindful. हमारे दिमाग में क्या विचार चल रहा है वो हमें पता होना चाहिए, हमारे इमोशंस क्या हैं वो हमें पता होना चाहिए, बॉडी में क्या सेंसेशन आ रहा है, कहीं दर्द है कोई तो वो पता होना चाहिए, हमारे आसपास यदि चिड़िया बोल रही है तो हमें पता होना चाहिए। और ये बड़ा शानदार चीज है। जब आप इसको महसूस करेंगे, mindfulness को अप्लाई करेंगे तो आपको बहुत सारे पॉजिटिव रिजल्ट्स आएंगे। ये मैं नहीं कह रहा, हर्बर्ट बेंसन एक कार्डियोलॉजिस्ट हुए हैं अमेरिकन, और उनके पास जितने भी पेशेंट आए वो हार्ट पेशेंट के डॉक्टर थे, हार्ट डिसीज के। तो उन्होंने ये पाया ये हार्ट, हार्ट का डिसीज नहीं है, तनाव का कारण है। तो उन्होंने mindfulness को एक सब्जेक्ट बनाकर पढ़ाना शुरू किया और ये विषय को वो हार्वर्ड में भी ले गए। आप, अ, यदि इसको ट्रेस करेंगे तो आपको बाकायदा मिलेगा, क्योंकि जो भी बात मैं बात कहता हूँ प्रामाणिक रूप से ही कहने की कोशिश करता हूँ। तो ये तो हो गई, शायद आप इस बातचीत के इस क्रम तक निश्चित रूप से आप सहमत होंगे होंगे कि mindfulness को हमें सीखना है। तो सीखने के लिए क्या करें? फोकस ऑन नाउ. मान लीजिए आप सूप पी रहे हैं, है ना, तो टमाटर का सूप है, तो आप केवल टमाटर के सूप पे फोकस कीजिए, उसके स्वाद पर, उसकी गंध पर, वो गर्म है कि ठंडा है, अंदर गया तो कैसे मसाले कौन-कौन से डले हैं, काली मिर्च है या दालचीनी उसमें डली है, नमक कितना है, आपकी जुबान पे हर टेस्ट को महसूस कीजिए, आपको आनंद आएगा। यदि आप अखबार पढ़ रहे हैं और अखबार पढ़ने के साथ-साथ मूंगफली भी खा रहे हैं, तो जैसे ही आप अखबार की एक लाइन पढ़ते हैं और मूंगफली खत्म होती है तो आपका ध्यान मूंगफली के पे जाता है, आप छिलका छीलते हैं और एक मूंगफली अंदर लेके आते हैं, आप देखते हैं मूंगफली ठीक है कि नहीं, फिर मुंह में रख लेते हैं, फिर दूसरी लाइन पढ़ना चालू करते हैं। तो ना आप मूंगफली का ठीक से जायका ले पा रहे हैं, नहीं अखबारों की न्यूज़ का आनंद ले पा रहे हैं। तो इसको कहते हैं फोकस ऑन नाउ. जो समय गुजर रहा है, जो पल गुजर रहा है, उस पे फोकस। जिंदगी इसी पल में है, दूसरे पल में नहीं। स्लो डाउन। बहुत भागती दौड़ती जिंदगी है, हम अपनी कारों से, मोटरसाइकिल से भाग रहे हैं, सीढ़ियों पे भाग रहे हैं, लिफ्ट में भाग रहे हैं, मेट्रो ट्रेन में भाग रहे हैं। थोड़ा सा होले हो जा, धीमे हो जा। मैं आपको एक उदाहरण देता हूं। कभी आप पैदल अपने घर के आसपास चलिए, आप ज्यादा चीजें ऑब्जर्व कर पाएंगे। कोई नई दुकान आई है तो आपको पता लगेगी, कोई नया व्यक्ति रहने आया है पता चलेगा। आपको पता चलेगा कि आपके आसपास किसी ने गुल्हड़ का पेड़ लगा दिया है, वो पता चलेगा। ये गुलमोहर का पेड़ लगा है और उसको कितने सुंदर दिख रहा है इस गर्मी के मौसम में। तो थोड़ा स्लो डाउन हो जाए भाई साहब। स्लो डाउन होने में बहुत आपकी बॉडी इंप्रूव होती है, माइंड इंप्रूव होता है। और ऐसा कहते हैं कि यदि mindfulness को सीखना है तो हिस्सा छोटी-छोटी चीजों पर भी ध्यान दें। छोटी चीजें क्या होती हैं? जैसा कि मैंने कहा कि कभी आप अपने घर के आंगन में बैठिए, आंगन में क्या-क्या रखा है, कितने गमले रखे हैं, उन गमलों में क्या-क्या उगा है, यदि कोई फूल है तो उस पर कोई काली चिड़िया आती होगी, उस काली चिड़िया को देखिए, या कोई फूल होगा, बेल होगी, उसमें कीड़े घुस जाते हैं अंदर तक, उसका रस पी के बाहर निकल आते हैं। पे ऑन स्मॉल थिंग्स, जिसके लिए आपका कोई अर्निंग से लेना देना नहीं है।
आपकी भाग दौड़ से भी लेना देना नहीं है। यदि बारिश हो रही है तो एक एक बूंद का गिरना देखें, ये बूंद का गिरना mindfulness को ले आएगा, एकाग्रता को ले आएगा, जीवन में आनंद को ले आएगा। आखिर हम दौड़ किस लिए रहे हैं? आनंद के लिए तो ही। माइंडफुल ईटिंग, जब आप आ, ये बात इसलिए कहना पड़ रही है कि यदि जल्दी में खाना खाया गया खाना जहर होता है, ये ओशो ने भी कई बार कहा है और बहुत सारे डॉक्टर भी कहते हैं। तो जब आप माइंडफुल ईटिंग करते हैं तो आपको मान लीजिए गुलाब जामुन परोसा गया है तो गुलाब जामुन के हर जर्रे जर्रे का रस आप महसूस कीजिए, उसकी मुलायम जो बनावट है उसको महसूस कीजिए, उसके मीठे स्वाद को महसूस कीजिए। तो आप जब माइंडफुल ईटिंग करते हैं, आप खाना खाते हैं तो आप देखिए आपके खाने में सलाद है कि नहीं, दही है कि नहीं, प्रोटीन है कि नहीं। This is called mindful eating. लेकिन आप मशीन की तरह, जैसे जब मशीन में कोई इनपुट डाल दिया जाता है उस तरह खाना खाएंगे तो निश्चित रूप से आपका माइंड और बॉडी दोनों अस्वस्थ होंगे। इसीलिए माइंडफुल ईटिंग, धीमे खाइए, हर एक चीज का स्वाद लीजिए, कोर को लंबा करिए जब तक कि वो खत्म न हो जाए, जल्दबाजी मत करिए खाने में, आप, आप निश्चित रूप से ज्यादा स्वस्थ होंगे। फिर ये एक और चीज कही गई कि स्माइल तो सौ मुसीबतों का जवाब है। आप जब स्माइल करते हो तो आपके पूरी बॉडी और माइंड पे पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है, आपके तनाव झेलने की क्षमता बढ़ती है। There may be some tense situation, but you can handle with a smile. It's like a climbing a mountain, that benefit you get. कई बार आपने देखा होगा कोई टीम है क्रिकेट में, नो विकेट डाउन हो गए, लेकिन एक प्लेयर लास्ट ओवर है, कुछ रन बनाने हैं और जीतने के लिए उसी ओवर में रन बनाने हैं, बॉलर को देख के प्लेयर स्माइल देता है, बॉलर का कॉन्फिडेंस चेक हो जाता है। तो स्माइल वो चीज है जो बहुत सारे परिस्थिति में काम आती है। मेडिटेशन से भी mindfulness सीख सकते हैं। मेडिटेशन करने के लिए आपको सुबह का वक्त होता है, आप ध्यान में बैठ जाइए, शरीर को बिल्कुल ढीला छोड़ दीजिए, एकांत जगह पे बैठ जाइए और सारा ध्यान श्वासों पे रखिए, श्वास के आने और जाने पर रखिए। और ये टाइम वेस्ट नहीं है, ये टाइम वेस्ट नहीं है, ये स्वस्थ दिमाग और शरीर की पूंजी है। आपको बहुत मेडिसिन लेना पड़े, उससे बेहतर मेडिटेशन करिए। Meditation is the substitute of the medicine. Is a doctor who continuously cure you at home and increases your mindfulness. एक और डॉक्टर अपने पास है, सातवां डॉक्टर।
प्रकृति, आप नेचर के पास जाइए, नेचर जो प्यार देता है, नेचर जो सकारात्मकता चीज देती है, वो कोई दूसरा नहीं देखता है, देता है। आपके घर के आसपास जब आप सुबह उठते हैं तो पूर्व दिशा से सूर्य उगता है, बादलों, कभी-कभी बादल होते हैं तो बादलों के बीच में वो कितने रंग रचता है, हर रंग अलग होता है, अद्भुत होता है। फिर बादलों को काटते हुए बाहर निकलता है और इस दृश्य में श्रृंखलाबद्ध चिड़ियाँ, कबूतर, पंछी जब उस पूरे आकाश में होते हैं तो आप अपने में नहीं रहते। आपने कभी देखा होगा घर के आंगन में जो फूल लगे उन पर मंडराती हुई तितलियों को, कोई काली तितली है, कोई पीली तितली है, मल्टी कलर तितली है, ये उनको देखने से हमारे जीवन में रंग आते हैं। ये फूल देवताओं को ऐसे नहीं चढ़ाए जाते। ये फूल हमारे माइंड में आना चाहिए, फूल की इमेज हमारे माइंड में, उसकी सुगंध हमारे माइंड में आना चाहिए। ये है फूल का महत्व। और आखिरी में सबसे ज्यादा एकाग्रता को भंग करने के लिए हमारे स्मार्टफोन हैं, हमारे लैपटॉप्स हैं, इन पर वही एक समय सीमा पर निर्धारित होकर काम करिए। बार-बार अनुपयोगी व्हाट्सएप और फेसबुक को देखना, it is wastage of time. You have to bring interval between checking your social media site. At least a 4 hour fast is necessary for a good mindfulness. क्योंकि जब आप इन सब चीज़ों पे एक एक घंटा लगा देते हैं तो आपकी बॉडी स्थिर रहती है और आप एक नोटिफिकेशन से दूसरे नोटिफिकेशन, दूसरे नोटिफिकेशन, तीसरे नोटिफिकेशन में, और आपका माइंड पेंडुलम जैसा घूमता है। और लास्ट में मैं कहना चाहता हूँ, I am not expert of mindfulness, just I am also student of mindfulness. Without mindfulness I lost so many things in my life, but at, at this age of 58 I am realizing one must learn mindfulness for a better life, better health, better world, for better being a better person. Thank you for listening me, uh, on my channel, My Creative.